हेलो एवरीवन, वेलकम, स्वागत है आप सभी का। आज आज से आपका न्यू वीडियो स्टार्ट हो गया है। बाकी और भी वीडियो बने हुए हैं जो कि आपका पब्लिश नहीं हुआ है, धीरे धीरे पब्लिक कर दिया जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर सब्जेक्ट लिया हूँ बोटनी का, एंड इससे पहले मैंने फिजिक्स, केमिस्ट्री सभी चीज़ों को सॉल्व करा दिया हूँ आप सबके लिए। नहीं देखे होंगे वीडियो को देख लीजिएगा। यहाँ पर सबसे अलग बात यह है आप सबको पढ़ने के लिए, क्योंकि यहाँ पर आप खुद ही प्रैक्टिस करते हो। मैं यहाँ पर सवाल को बता दूंगा, बना दूंगा तो उतना मज़ा नहीं आएगा। आपको जब खुद से तैयारी नहीं करोगे, अगर खुद से नहीं पेन चलाओगे कॉपी में, तो मुश्किल है, आपको एग्जाम नहीं निकाल सकते। तो सबसे पहले आपको जो मैं बताता हूँ उसको पहले आप पहले रिसर्च कीजिए, थोड़ा सा देखिए, उसको लिखिए कॉपी में। आप दिन का एक घंटा दो घंटा समय दीजिए, ठीक है। अभी अगर मान लेते हैं आप सोच रहे होंगे कि बहुत सारा समय है, बहुत समय है बचा, मैं कर लेंगे तैयारी, मैं कर लूँगा, तो ये सोचना आपके लिए गलत है। क्योंकि जैसे ही एग्ज़ाम लास्ट होता है आप लोग कैसे हड़बड़ाने लगते हो मुझे पता है, क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों को ऐसा देखा है, कॉल पर्सनली कॉल करके पूछते हैं सर ये सवाल बता दीजिए। ऐसा लगता है कि मैं ऐसा क्वेश्चन पेपर को ला को दिखा दूंगा और आप पास हो जाओगे, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। जो लोग डेडिकेट के साथ मेहनत करते हैं, आप देखे होंगे मैंने एग्जाम्पल दिया हूँ, बहुत लोगों का दिखाया हूँ, तो उसके ज़रिए मैं बताता हूँ। मैं ज़्यादातर ऑनलाइन नहीं आता हूँ, लेकिन आपको मैं बताता हूँ जब एग्ज़ाम आता है उस समय आपको गाइड करता हूँ। तो मैं जो सवाल बताता हूँ, आप इस बार ऑनलाइन पढ़ाऊँगा सबको अच्छे से, तो उसको आप नोट डाउन कीजिए, आप उसको रिसर्च कीजिए। मान लेते हैं यहाँ पर सवाल आया है, पहला सवाल को देखिए, मैं बोटनी में फिजिक्स का भी बताऊँगा, ठीक है। यहाँ पर दिया हुआ है, निम्नलिखित में से नीरेनबर्ग और खुराना के योगदान कौन सा है, ठीक है। यहाँ पर दिया हुआ है। इंग्लिश वाले भी आप समझ सकते हैं, इंग्लिश वाले भी यहाँ पर देख सकते हैं, जो को दिया है which of the following is the contribution of Nirenberg and क्या है खुराना, दिया हुआ है। अब इसको आप तो पढ़ लिए सवाल, ऑप्शन भी यहाँ पर पढ़ लिए, ऑप्शन दिया है यहाँ पर वंशागतिकी और उपापचयी रोगों के संबंध में का सुझाव, बी डी एन ए की खोज, कृत्रिम एम आर एन ए का संश्लेषण, चारागाफ का नियम का प्रतिपादन। देखिए मैं हिंदी बोलता हूँ क्योंकि जो ज़्यादातर लोग हैं हिंदी मीडियम से मतलब हैं और उन्होंने इस पर फोकस करते हैं हिंदी मीडियम। इंग्लिश वाले आप भी चाहें तो यहाँ पर देख सकते हैं, बहुत ईजी है। सिंथेटिक ऑफ आर्टिकुलर यहाँ पर लिखा है, आर्टिफिशियल यहाँ पर दिया हुआ है। इंग्लिश में भी आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। थोड़ा सा समय निकालिए आप अपने और तैयारी करने का प्रयास कीजिए। कई लोग बुक की समस्या है, देखिए बुक में तो दिया हुआ है, मान लेते हैं बुक में बहुत सारे क्वेश्चन है, लेकिन हमें पैटर्न को समझने के लिए ऑनलाइन तो पढ़ना पड़ेगा ना। हमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को सॉल्व करने तो आना चाहिए ना। तो मैं ही पहले प्रीवियस ईयर का ही सॉल्व करता हूँ पूरा, उसके बाद नए नए चीज़ें बताता हूँ। तो ये तरीका आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखे होंगे मेरा, देख लीजिएगा, वो अंदाज़ा लगा सकते हैं मैंने किस प्रकार से तैयारी कराई है आप सबके लिए, तो उसे भी आप जरूर देख सकते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में शुरू करते हैं, सवालों को बनाने का प्रैक्टिस करते हैं। साथ ही आप इसका नोट्स ज़रूर बनाइएगा। जैसे कोई भी सवाल बताता हूँ मैं, बोटनी आज पढ़ाया, बोटनी का आप जो जो चीज़ें नहीं समझ में आया, कोई नया लगा तो उसे नोट डाउन कर सकते हैं, ठीक है। बाकी चीज़ों को रिवीजन करते जाइए, फर्स्ट क्लास है, धीरे धीरे पढ़ते जाइएगा सभी लोग। ऑफलाइन बैच वाले भी आप ध्यान से सुनिए, आप लोग भी यहाँ पर देख कर पढ़ सकते हैं, वही चीज़ें बताता हूँ मैं वहाँ भी यहाँ भी, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले दिया हुआ है निम्नलिखित में से, जवाब सवाल को पढ़ लिया आप अच्छे से, कुछ समय के लिए टाइम दूंगा जिससे आप यहाँ पर आप खुद से सॉल्व कीजिएगा, वीडियो को पॉज करके अंदाज़ा लगाइए कि आपका बनता है क्या नहीं। लाइव क्लास में लेंगे, लेकिन यहाँ पर ऐसा नॉइस एरिया है, नॉइसी एरिया है कि अभी लेना मुश्किल है, यहाँ पर कोचिंग में ही बैठ कर लिया जा सकता है। तो यहाँ पर देखिए दिया हुआ है, अब इसको हम सॉल्व करते हैं। तो देखिए हर वो हरगोविंद खुराना आप जानते हैं, इनका नाम है। किसका आविष्कार किया था इन्होंने? ओली जो है ओलिगो न्यूक्लियोटाइड जो होते हैं ओली ओलिगो न्यूक्लियोटाइड आपने सुना होगा, इसका रासायनिक का संश्लेषण करने वाले मतलब पहले वैज्ञानिक थे कौन? खुराना साहब, ठीक है, खुराना जी ये थे। अगर हम बात करें जैसे नाइनटीन सेवेंटी में अगर बात करें तो इन्होंने पहला क्या कहा था, सिंथेटिक जीन की खोज किया था। कितना, किसका? सिंथेटिक जीन। आप चाहें तो लिख सकते हैं यहाँ पर सिंथेटिक जीन। देखिए अगर पढ़ ही रहे हो तो अच्छे से ध्यान से पढ़ो, बेसिक से पढ़ोगे तो चीज़ें जो हैं गहराई में थोड़ा समझ आएगा दिमाग में, ठीक है। तो नाइनटीन सेवेंटी में आप याद रखिए कि इन्होंने क्या किया था, सिंथेटिक जीन का खोज किया था। अब आगे बताता हूँ और क्या क्या चीज़ें होती हैं, धीरे धीरे पढ़ते हैं, हम सभी जानते हैं। देखिए हरगोविंद खुराना के अगर हम बात करें, नोबेल पुरस्कार भी उन्होंने उनको मिला हुआ था, आप जानते हैं। नोबेल पुरस्कार किस लिए मिला था, तो उनकी खोज जो थी बायोटेक्नोलॉजी जो है उसके एरिया में उन्होंने बड़ा बनाया था और कृत्रिम रूप से जीन का निर्माण किया था इन्होंने, जीन का निर्माण किया था उन्होंने, ठीक है। तो इसके लिए उनको नोबेल पुरस्कार दिया गया था, याद है सभी को। एंड साथ ही जैसे उन्होंने क्या किया था कि न्यूक्लियोटाइड जो प्रोटीन्स का संश्लेषण करता है, जैसे आरएनए आप जानते हैं, तो वहाँ पर इन्होंने अनुवांशिक कोड को मतलब ब्रेक करने के लिए इन्होंने ब्रेक कर दिए थे। ये पहले वैज्ञानिक थे खुराना साहब जी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, तो यहाँ पर बहुत ईजी है, सिंथेटिक की बात आता है तो यहाँ पर संश्लेषण आपका यहाँ पर क्या होगा, एम आर एन ए, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बहुत ईजी है। देखिए आप इससे पहले ही क्वेश्चन आंसर को फाइंड कर लिए होंगे, क्योंकि मैंने कुछ चीज़ें बहुत सारे बता दिया। अब आगे की बात करोगे जैसे खुराना ने भारत को छोड़ा, मतलब इन्होंने कृत्रिम डीएनए खोज कैसे किसने की थी, इस सबसे सभी चीज़ों को इससे रिलेटेड सवाल बनते हैं, तो मैं उसको बताता हूँ आप सबके लिए, ताकि जो नई नई फैक्ट है इस सवाल के माध्यम से नए नई चीज़ें भी आपको समझ में आती रहें, ठीक है। तो ये चीज़ें हो गई। तो यहाँ पर ये सवाल आपका ये वाला आंसर थर्ड वाला ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो गया। बाकी चीज़ें यहाँ पर देख लिए, थोड़ा सा टाइम दे के पढ़िए, यहाँ पर समझ में आ गया आपको। आगे बढ़ते हैं। आगे जो सवाल दिया है ज़्यादा कठिन नहीं है, इसको हम बना के देखते हैं कैसे बनता है। बस पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला को बताना है, बहुत ईजी है, यहाँ पर देख सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए, जब हम पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला की बात करते हैं तो इसमें पहला अमीनो कौन बनता है, तो पहला अमीनो एसिड जो होता है, यहाँ पर पहले सवाल को पढ़ लेता हूँ मैं। देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला में अमीनो अम्ल का सही अनुक्रम है।
अब यहाँ पर आपको ऑप्शन को एलिमिनेट करना है, आपको ऑप्शन को एलिमिनेट करना है, ठीक है। ऑप्शन में कहने का मतलब यहाँ पर देखिए इस प्रकार से दिया हुआ है, ग्लाइसिन दिया है, मेथियोनिन दिया है, लाइसिन, वेलिन दिया है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, अब यहाँ में से अगर मान लेते हैं कोई चीज़ याद नहीं आ रहा है तो सबसे पहले दो तीन पॉइंट को पकड़ लीजिए आप। यहाँ पर सबसे पहले देखिए, आ, पहला अमीनो एसिड जो होता है वो क्या होता है, मेथियोनिन होता है, मेथियोनिन होता है। पहला क्या होता है, मेथियोनिन अमीनो एसिड होता है, याद है आपको, मेथियोनिन। मेथियोनिन यहाँ पर कोई है फर्स्ट में नहीं है, तो ये वाला है, बस यहीं से राइट आपका आंसर मिल गया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला जो होता है मेथियोनिन होता है, आगे होता है ग्लाइसिन होता है, ठीक है, ग्लाइसिन हुआ यहाँ पर, उसके बाद वेलिन होता है, उसके बाद लाइसिन होता है। इस प्रकार के आपको जो है एसिड, एसिड का सही क्रम होता है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर समझ गए कि यहाँ पर आपका फोर्थ वाला ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से नोट डाउन कर ली करते जाइए आप कि जैसे पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला होता है इसका अम्ल का सही क्रम क्या होता है। अब जैसे ही थोड़ा मोड़ा टाइम मिलेगा आप नोट्स के थ्रू पढ़ सकते हैं इसको, ठीक है। तो यहाँ पर इसको पहले लिख लीजिए अभी, ठीक है, वीडियो को पॉज करके आप देख सकते हैं, लिख सकते हैं इसको। आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए सवाल क्या दिया है, दिया है प्रोटीन संश्लेषण में पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला निर्माण इसके द्वारा शुरू किया जाता है, मतलब इसके द्वारा कौन से शुरू किया जाता है। मतलब पहला देखिए एस्पार्टिक यहाँ अम्ल दिया हुआ है, ग्लूटामिक अम्ल दिया है, एलानिन दिया है, मेथियोनिन दिया है। तो देखिए प्रोटीन संश्लेषण बहुत ज़रूरी है हमारे शरीर के लिए, ठीक है। प्रोटीन संश्लेषण आवश्यक है। अगर इसके बिना की बात करें, अगर प्रोटीन संश्लेषण नहीं होगा, इसके बिना हमारा शरीर जो है एंजाइम, कई प्रकार के मांसपेशियां जो है वो हमारे बनाने नहीं पाएगा हमारा शरीर, ठीक है। तो ये चीज़ें होती है, इसलिए हमारे शरीर में सबसे पहला, मतलब ऐसे बोल सकते हैं कि प्रोटीन संश्लेषण किससे आरंभ होता है, ऐसे बोल सकते हो, इस सवाल को ऐसे बोल सकते हैं। तो सबसे पहला जो होता है, आप अभी पढ़े कि अमीनो एसिड जो होता है मेथियोनिन से स्टार्ट होता है, मतलब यहाँ से स्टार्ट होता है। फर्स्ट ऑप्शन आपके यहाँ पर जो है ये वाला फर्स्ट ऑप्शन, मतलब यहाँ पर मेथियोनिन जो है ये यहाँ से स्टार्ट होता है। आपने एस्चेरिचिया कोली का नाम सुना होगा, यहाँ से आपका जो है मेथियोनिन शुरू होता है, इसके बारे में लिख लीजिएगा। प्रोटीन संश्लेषण जो होता है कई अन्य अमीनो एसिड के साथ जो है, मतलब प्रोटीन संश्लेषण कई अन्य एसिड से शुरू किया जा सकता है, लेकिन जो कि सर्व सर्वाधिक रूप से माना जाता है कि अमीनो एसिड जो है उसका मेथियोनिन से शुरू होता है। यहाँ पर आपका ये वाला राइट आंसर हो जाता है, मेथियोनिन याद रखिएगा आप, ठीक है। शुरुआत कहाँ हुआ था, तो यहाँ पर आप वो प्रोकैरियोटिक राइबोसोम ये सब पढ़ लीजिएगा, क्योंकि बताया था मैं, क्योंकि देखिए पहला होता है थर्टी एस होता है और दूसरा होता है फिफ्टी एस होता है, तो सब यूनिट बोलते हैं इसको, ठीक है। ये दोनों जुड़े मेल का कितना बनता है, तो यहाँ पर देखिए ये टेन घटता है, अस्सी नहीं होता है, यहाँ पर जुड़ कर क्या बनता है, सत्तर बनता है, ठीक है। ये प्रोटीन का संश्लेषण टूटते बनता है, वो अलग प्रक्रिया है, उसको मैं बताऊंगा आपको, ठीक है। तो यहाँ पर आप याद रखिएगा मेथियोनिन आपका राइट आंसर हो जाता है।
आगे सवाल क्या दिया है यहाँ पर देखिए, दिया हुआ है व्यत्यासिका काइज्मेटा को सर्वप्रथम निम्न में देखा गया, किस में देखा गया? यहाँ पर देखिए पैक्टिन दिया है, जाइगोटिन दिया है, डिप्लोटिन दिया है और यहाँ पर लेप्टोटिन दिया है। कौन सा होगा राइट आंसर, इसको बताने का प्रयास करें। देखिए इसको बोलते हैं काइज्मेटा या फिर चियास्माटा बोलते हैं, ऐसे बोलते हैं, ठीक है, चियास्माटा, काइज्मेटा, ऐसे दोनों तरीके से उच्चारण करते हैं इसको। तो ये जो होता है सबसे पहला, सबसे पहला जो है अर्धसूत्री विभाजन में आपने प्रोफेज में जाना होगा, इसमें क्रॉसिंग ओवर होता है इसमें। तो इसी बिंदु को जब क्रॉसिंग ओवर किया जाता है तो यहाँ पर चियास्माटा कहा जाता है। तो ये प्रक्रिया जो होती है वो किस में होता है, डिप्लोटीन चरण में होता है, यहाँ पर दीपट, दीपट में, ठीक है। यहाँ पर अर्धसूत्री विभाजन यहाँ पर हुआ और यहाँ पर आपका डिप्लोटीन में ये माना जाता है, मतलब आंसर है इसका कौन सा, डिप्लोटीन में होता है। यहाँ पर राइट आंसर ये वाला हो जाता है, ठीक है, समझ गए। आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए यहाँ पर सवाल क्या दिया है, जैव निम्नीकरण कचरे अजैव निम्नीकरण कचरे की तुलना में हमारे लिए कम हानिकारक प्रदूषक हैं। निम्नलिखित में से किस समूह में केवल जैव निम्नीकरण कचरे हैं? जैव निम्नीकरण यहाँ पर कचरे हैं कौन से हैं? देखिए यहाँ पर दिया है, इसको आप समझ सकते हैं, बहुत आसान है, इसको एलिमिनेट कर लीजिए। देखिए पहले पीवीसी पाइप है और यहाँ बैकेलाइट स्विच, ये कोई जैव नहीं है, ठीक है, ये जैव नहीं है, ये हो गया ख़त्म। आगे खाली दूध के पैकेट, पुराने कपड़े, डीडीटी, ये भी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका कौन सा हो जाएगा, प्लास्टिक भी नहीं है, तो घास, घास है, प्लास्टिक नहीं है यहाँ पर, तो ये भी गलत ऑप्शन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए लकड़ी, सड़ा भोजन और सब्जियाँ के छिलके, ये क्या है, ये सब जैव है, मतलब जैव निम्नीकरण के कचरे हैं। यहाँ पर आपका चौथा वाला ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। बहुत ईजी है, इसका एलिमेंट करके आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये वाला आपका चौथा आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है, ठीक है, समझ गए। इस प्रकार से आपको बनाइएगा, यहाँ पर आपका चौथा राइट आंसर हो जाता है, ठीक है। ये अभी ओवरव्यू है, बाकी और भी डिटेल क्लास हैं जो आपको मिलेंगे। छिलके समझ गए, तो यहाँ पर सब्जियों के छिलके आ गए। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर इस सवाल को देखिए, यहाँ पर इस सवाल के माध्यम से कई सारे बना सकते हैं। पहला देखिए यहाँ पर सौ बीजों के निर्माण में सम्मिलित अर्धसूत्री विभाजनों की संख्या है, यहाँ पर दिया हुआ है। तो इसका एक फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा, फॉर्मूला याद होगा आपको। देखिए यहाँ पर जिसे दिया है अर्धसूत्री विभाजन, तो यहाँ पर एक फॉर्मूला होता है, जैसे सौ सीट पर पच्चीस मियोटिक मानते हैं, मायोटिक मानते हैं, तो यहाँ पर एक फॉर्मूला है। कौन सा फॉर्मूला है, देखिए एक्स होता है, x plus x upon four होता है, ये फॉर्मूला होता है। इसको हमेशा याद रखिएगा, इसमें हमेशा सवाल बनता है, आ जाएगा ये वाला, ये फॉर्मूला पर आपको यहाँ पर आंसर बन जाएगा। कैसे बनेगा देखिए, यहाँ पर सौ सीट को माना जाता है, सौ सीट को हमेशा लिया जाता है, सौ बीज को लिया जाता है और अपॉन फोर, तो एक्स का मान यहाँ पर आपका सौ रहेगा, ठीक है, सौ रहेगा एक्स का मान यहाँ पर। तो एक्स इज इक्वल टू यहाँ पर हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है, हंड्रेड हो जाएगा, प्लस हंड्रेड कर दीजिए, अब अपन में फोर कर दीजिए, बस यहाँ पर काट पीट कीजिए, हंड्रेड आ जाएगा, प्लस सौ, चार से काटे तो पच्चीस चौको सौ, यहाँ पर पच्चीस हो गया। मतलब यहाँ पर सौ को हम पच्चीस से जोड़ दिए, कितना आ गया टोटल हमारा एक सौ पच्चीस आ गया, हमारा राइट आंसर पहला वाला हो जाएगा। ठीक है, कई लोग बोल रहे हैं कि पच्चीस आता है, तो ठीक है पच्चीस आता है, सौ पर मान लेते हैं हम, अगर पच्चीस दिया रहेगा तो वहाँ पर देखिए अगर एक बार सौ को कट करना है पच्चीस लिखना है, मतलब यहाँ पर अर्धसूत्री विभाजन के लिए चार भागों में बांट के यहाँ पर पच्चीस किया जाता है। ये वाला यहाँ पर पच्चीस रहता तो ये राइट आंसर हो जाता है। लिखते हैं सौ सीट के लिए मान करते हैं टोटल अर्धसूत्री विभाजन के लिए यहाँ पर, ठीक है सौ सीट होता है उसमें पच्चीस अर्धसूत्री डिवीज़न होते हैं एक मेल में, याद रखिएगा। सौ सीट है, पच्चीस हो गया कितना male division in male, male, ठीक है। अब वही कॉन्सेप्ट को यहाँ पर फीमेल में करेंगे तो फीमेल में भी हंड्रेड करेंगे, ठीक है हंड्रेड, तो वो अलग अर्धसूत्री विभाजन गुणसूत्री विभाजन पढ़ लेंगे हम लोग, ठीक है। तो इस प्रकार से फार्मूला हम लोग बना दिए, हंड्रेड हंड्रेड को एक्स कर दिए, अपन में फोर कर दिए, इस प्रकार से राइट आंसर ये वाला हो जाता है आपका, ठीक है। यहाँ समझिए, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर समझने का प्रयास कीजिए। आगे सवाल है, असुगुणिता में एक विशेष गुणसूत्र की एकल प्रति की उपस्थिति डैश कहलाती है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दिया है एन्यूक्लियोटाइड, यहाँ पर ये दिया हुआ है। अब हम इसके बारे में समझते हैं पहले, उसके बाद फार्मूला मैं बताता हूँ आपको क्या है इसका। सबसे पहले देखिए कि एन्यूक्लियोटाइड मतलब यहाँ पर एन्यूक्लियोटाइड क्या होता है कि जो ये जो होता है एन्यूक्लियोटाइड, एन्यूक्लियोटाइड लिखा हुआ है ना, इसका मतलब होता है कोशिका में असामान्य रूप से मतलब आ, संख्या कभी बढ़ जाता है कभी घट जाता है। इस प्रकार से अगर मान लेते हैं एक व्यक्ति में, देखिए एक व्यक्ति में असामान्य रूप से अगर छियालीस की जगह, छियालीस गुणसूत्र की जगह यहाँ पर कभी पैंतालीस हो जाएगा या फिर सैंतालीस हो जाएगा, तो ये चीज़ें क्या होती है, एक का है असामान्य रूप से मतलब कभी घट रहा है कभी बढ़ रहा है, तो ये चीज़ें जो इसकी एक सेट बनती है, सेट पूर्ण सेट, पूर्ण गुणसूत्र सेट कहलाती है, इसी को कहते हैं। तो इसी को इंग्लिश में कहा जाता है, क्या कहा जाता है, यूप्लियोटाइड। मतलब यहाँ पर इंग्लिश में कहा जाता है U U P L O I D, ये इसको याद रखिएगा, यूप्लियोटाइड कहा जा-, कहा जाता है, इसको याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए E U P L O I D इसको कहा जाता है। जब भिन्न भिन्न हो जाता है, गुणसूत्र बदल जाता है इधर उधर उधर उधर, तो इसको चेक करने के लिए यहाँ पर आपका जो है आ, कौन सा यूज करते हैं, एक न्यून सूत्र यहाँ पर याद करते हैं, ये वाला आपका, ठीक है। ये वाला क्या करते हैं, टू एन माइनस वन, ये वाला फॉर्मूला यहाँ पर यूज करते हैं। आपका फोर वाला ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है, ठीक है। फोर ऑप्शन यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाता है, इसको आप ध्यान दीजिएगा यहाँ पर। आगे देखिए ये जनरल क्वेश्चन है, इसको बनाने का प्रयास कीजिए। खाद्य खराब होने से रोकने के लिए खाद्य प्रसंस्करण विधियों में मूल अवधारणा है क्या है, उपरोक्त सभी दिया हुआ है यहाँ पर। देखिए केवल भंडारण के दौरान तापमान का कम होना, भंडारण के दौरान तापमान कम होना, केवल पानी की नमी को निकालना, केवल पीएच की कमी यहाँ पर दिया हुआ है। अब हम इसको कैसे बनाएंगे इसका यहाँ पर, यहाँ पर देख सकते हैं सवाल, ठीक है। इसको तो देखिए ये तो जनरल क्वेश्चन है, अगर खाद्य खराब हो रहा है इसका मतलब यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा, सब होगा, क्योंकि यहाँ पर भंडारण के दौरान भी तापमान के कम होना है, कि पानी की कमी, पानी की नमी को निकालना, मतलब ये जनरल क्वेश्चन है। यहाँ पर आपका सभी हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ दीजिए आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, उपरोक्त सभी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बहुत ही जनरल क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं। आगे यहाँ पर सवाल को देखिए, यहाँ पर क्या दिया हुआ है, बिंदु स्राव की प्रक्रिया तब होती है जब, यहाँ पर दिया हुआ है, क्या होगा राइट आंसर, इसको बताने का प्रयास करें। यहाँ पर देखिए जड़ का दबाव अधिक होता है और वाष्पोत्सर्जन की दर कम होती है। यहाँ पर जड़ का दबाव के साथ साथ वाष्पोत्सर्जन की दर अधिक होती है। जड़ का दबाव कम होता है और वाष्पोत्सर्जन की दर अधिक होती है। जड़ का दबाव वाष्पोत्सर्जन की दर के बराबर होती है। तो पहले हम जो ये बिंदु स्राव है, मतलब इसको बोलते हैं गुटीकरण, ठीक है, गुटीकरण ये क्या होती है, तो जैसे जब कोई पौधा फटता है उसका जो पत्ती होता है, पत्ती के किनारों पर एक, एक कंठ निकलता है जिससे पानी निकलता है और वायुमंडल के साथ जुड़ता है, वो वहाँ पर उसको बोला जाता है, ठीक है। तो ये जब होता है, जब देखिए जब नमी होता है, नमी होता है वहाँ पर, तो क्या होता है, जड़ का दबाव अधिक होता है, रूट का दबाव क्या होता है, अधिक होता है। और वाष्पोत्सर्जन की दर क्या होती है, जब दबाव बढ़ेगा तो क्या होगा, वो कम होता है, ठीक है। वाष्पोत्सर्जन की दर क्या होगा, कम होगा, जब यहाँ पर क्या होगा, जड़ का दबाव बढ़ेगा तो इधर से। तो ये आमतौर पर देख सकते हैं जड़ी बूटी जो पौधे होते हैं उनमें पाया जाता है, इसको कहा जाता है हाइडेथोडस बोलते हैं, ठीक है। हाइडे हाइडेथोडस लिख लीजिए आप लोग, सो खोज के आप पढ़िएगा इसको, हाइडेथोडस। जो बुक है, एक बुक है मैं बताया हूँ आप सबको, उस बुक में भी देखिएगा ये सब दिया हुआ है, ठीक है। हाइडेथोडस नर्सिंग का दिया हुआ है बुक, ऑलराउंडर बुक है, उसमें आप देखिएगा कि इस पर दिया हुआ है, हाई क्या है, हाइडेथोडस ये वाला दिया हुआ है, इसी को गुटेशन भी बोलते हैं, तो यहाँ पर दिया हुआ है। इसी प्रकार से यहाँ पर देख सकते हैं कि पौधे की जो पत्तियाँ नोक किनारे पर होती है, उसमें क्या होते हैं कि जो ठंडा वातावरण है और इधर से गर्म जड़ के दबाव कारण होता है, वाष्पोत्सर्जन दर कम होता है, तो वहाँ पर जो होता है जड़ का दबाव अधिक होने पर वाष्पोत्सर्जन की दर क्या होती है, कम होता है। तो राइट आंसर हमारा ये मिल जाएगा, अभी बताया इसका, ये वाला आपका राइट आंसर, फर्स्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर समझ गए, गुटेशन के बारे में पढ़ लीजिएगा, यहाँ पर दिया हुआ ये राइट आंसर ये वाला हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, आगे सवाल दिया है, देखिए अनावृत्ति बीजी मतलब जिम्नोस्पर्म। आगे सवाल देखिए, यहाँ पर दिया है अनावृत बीजी जिम्नोस्पर्म से प्राप्त लकड़ी को डैश कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तो आपने यहाँ पर सुना होगा कि जो जिम्नोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म क्या होता है? तो जाइलम और क्या होता है, फ्लेव, जाइलम और फाइबर दोनों की क्या होती है, कमी होती है। तो यहाँ पर इसी चीज़ को यहाँ पर इनका घनत्व क्या होता है, तो घनत्व जो होता है उनका कम होता है, घनत्व कम होता है। तो सॉफ्ट बोलते हैं, सॉफ्ट वुड, वुड लड़, सॉरी लकड़ी बोलते हैं, सॉफ्ट वुड, ठीक है। तो नरम लकड़ी यहाँ पर आपका ये वाला आपका राइट आंसर हो जाता है, ठीक है, नरम लकड़ी। तो सॉफ्ट वुड यही चीज़ें होती है। इनका उपयोग कहाँ से होता है? फर्नीचर बनाने में ये सब उपयोग होते हैं, जो आमतौर पर कहा जाता है नरम लक, लकड़ी ऐसे खोजते हैं ना। तो इसके यहाँ पर राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? देखिए थोड़ा सा ध्यान दीजिए आप लोग, यहाँ पर सॉफ्ट वुड आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर जिम्नोस्पर्म कैसे कहा जाता है, तो यहाँ पर सॉफ्ट लकड़ी कहा जाता है, सॉफ्ट वुड कहा जाता है। बाकी इसके बारे में समझ जाइए तो पैरेन्काइमा, कोशिका का विभाजन होता है, भंडारण होता है, वो चीज़ें हम पढ़ेंगे आगे। यहाँ पर इतना समझ जाइए कि आवृत बीजी आपका राइट आंसर। देखिए मैं कोर्स के थ्रू चल रहा हूँ एकदम पूरा सिलेबस के अनुसार, ठीक है। धीरे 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 करके मैं पहले ओवर भी बताऊँगा, फिर डीप जाऊँगा, फिर ओवर भी, ऐसे ऐसे करके मैं पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ आप सबको। ऐसा मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि कुछ चीज़ें जो हैं आपको जानने की इच्छा रहेगा कि आखिर ये क्या होता है, तो उस चीज़ को नोट कर लीजिए आप लोग, ताकि आप बाद में जैसे मैं बताऊंगा या फिर आप कमेंट कीजिएगा, इसमें जो चीज़ें नहीं समझ में आया उसके ऊपर डिटेल वीडियो बनाया जाएगा आप सबके लिए, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर तरीका है, मैं बताता हूँ आप सबको पढ़ने के लिए। तो आई होप कि चीज़ें समझ में आ गया होगा। इसी प्रकार से मैंने पिछली बार भी क्वेश्चन सॉल्व किया था आप सबके लिए, बहुत लोगों ने बोला था कि सेम टू सेम क्वेश्चन पूछा गया था सर, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर को हमेशा गांठ बांध लो कि याद रहता है, हमेशा पूछा जाता है। आप सोचते हैं कि प्रीवियस ईयर पढ़ लिए और उसी सवाल को दे देगा, नहीं, वहाँ पर सवाल को घुमा कर देता है, बदल कर देता है, लेकिन सवालों को तो जब हम उसके बारे में जानते ही रहेंगे तो हम कुछ ना कहीं से भी सवाल आ जाए हम बना लेंगे। तो ये चीज़ें थी, आई होप कि ये समझ में आ गया होगा। एंड किसी भी क्वेरी होगा तो कमेंट कीजिएगा, एंड इसी प्रकार से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा वीडियो आप सबको। एंड वेबसाइट जो है Vickey Study जो कि मैं बताया हूँ, वहीं पर आपका इसका पेपर मिल जाएगा, वहीं से आप डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। वेबसाइट प्रीवियस वीडियो में देखिएगा, मैं बताया हूँ वेबसाइट Vickey Study गूगल में सर्च करके वहाँ पर क्लास पीडीएफ पर क्लिक करके आप पेपर पीडीएफ पर जाकर वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं प्रीवियस ईयर का पेपर जितना भी पूछा गया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.